Hello friends, welcome to golden career. RRB PO mains 2020 के लिए हम डेली ला रहे हैं कंप्यूटर के एमसीक्यूज़, क्योंकि आपसे बोला है कंप्यूटर पूरा का पूरा हम प्रिपेयर करवा देंगे। तो आज आपके 300 एमसीक्यूज़ जो है पूरे हो जाएंगे और 30 सितंबर तक कम से कम आपके 600 से 700 के बीच एमसीक्यूज़ हम आराम से कवर कर लेंगे, कोई भी आपको दिक्कत उसमें नहीं आएगी। तो आज है part 11, चलिए हम देखते हैं एमसीक्यूज़। आप लोग को पता है कि ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ हमारे PREMIUM MEMBERS के लिए है। मतलब PREMIUM MEMBERSHIP कैसे मिलती है, 99 रुपीज़ का आप पेमेंट करते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है और इसमें आपको 1 ईयर की वैलिडिटी मिलती है। तो स्टार्टिंग के 8-10 मिनट सभी मेंबर्स के लिए हैं, बाकी जो पूरी लंबी वीडियो है ये सारे एमसीक्यूज़, कंप्यूटर की पूरी प्रिपरेशन, books, वो सारे पेड मेंबर्स के लिए है। ज्वाइन करना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, 99 रुपीज़ का पेमेंट करिएगा क्लिक करके और 24 आवर्स का वेट करिएगा, 24 आवर्स के अंदर अंदर आपको ईमेल मिल जाएगा। PREMIUM MEMBERSHIP मिलने के बाद आप जो है अकाउंट अपना लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद वीडियो लेक्चर पे क्लिक करेंगे, फिर आप कंप्यूटर पे क्लिक करेंगे तो आपको ये कंप्यूटर के वीडियोस दिख जाएंगे। यहाँ पर 15, अभी जब आप देखेंगे तो 16 वीडियो हो चुके होंगे। हम डेली वीडियो यहाँ पे अपडेट कर रहे हैं। कंप्यूटर की ई बुक या और ई books के लिए आप ई बुक सेक्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको हिंदी लैंग्वेज की ई बुक मिल जाएगी, हिंदी और कंप्यूटर की भी बुक हिंदी इंग्लिश में मिल जाएगी और साथ में जो हिंदी लैंग्वेज RRB PO का आता है उसके लिए बुक भी मिल जाएगी, अदर books भी मिल जाएंगी, एसएससी की, आरआरबी एनटीपीसी की, जेआईबी की, सीईटी की, ठीक है। और यहाँ पर ये सामान्य हिंदी की बुक जो है, हिंदी की आपको 3 बुक हमने प्रोवाइड की हैं और एक बहुत इंपॉर्टेंट बुक आपको ईमेल के साथ में मिलती है, जो ईमेल आएगा उसमें मेंस लेवल के प्रैक्टिस सेट्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। ये 21 सितंबर को हमने अपडेट किया था, अब यानी कल, अब 22 को अब अपडेट नहीं करेंगे हम, 23 को फिर से अपडेट करेंगे। और अदर pdf में आपको मिलेगा banking and financial awareness Hindi और इंग्लिश दोनों भाषाओं में। अब देखते हैं हम अपने questions. The blank white area near the edge of every page in a Word document is known as. एक वर्ड डॉक्यूमेंट ऐसा होता है ना, तो उसमें देखो थोड़ा सा ब्लैंक एरिया रहता है चारों तरफ या फिर ऊपर नीचे, तो उसको हम बोलते हैं मार्जिन। तो इसका आंसर होगा मार्जिन। अगला है which of the following is a type of chart available in the Excel. तो एरिया हो गया, डोनट हो गया, लाइन हो गया, सारे ही जो, जो चार्ट्स हैं वो एक्सेल में अवेलेबल हैं। इनके अलावा, आ, बार चार्ट भी अवेलेबल है, पाई चार्ट भी अवेलेबल है, ठीक है। लाइन चार्ट हो गया, डोनट हो गया, एरिया हो गया, बार हो गया, पाई हो गया, ये सारे वो चार्ट्स हैं जो कि एक्सेल में अवेलेबल हैं, इनको आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। अगला क्वेश्चन है which of the following office programs offers the animation feature. इनमें से कौन सा ऐसा ऑफिस प्रोग्राम है जो एनिमेशन फीचर ऑफर करता है? तो दोस्तों एनिमेशन फीचर ऑफर करता है सिर्फ और सिर्फ आपका पावर पॉइंट। वर्ड क्या है? ये एक वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर है जिसमें हम टेक्स्ट के फॉर्म में डेटा लिखते हैं, ऑल्दो इमेज भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन किसी टाइप का एनिमेशन नहीं कर सकते हैं। एक्सेल किस लिए है? एक्सेल आपकी स्प्रेडशीट है जो कि कैलकुलेशन पर्पज से यूज़ की जाती है, और पावर पॉइंट आपका जो है हम यहाँ पर प्रेजेंटेशन के लिए यूज़ करते हैं, स्लाइड शो के लिए यूज़ करते हैं, एनिमेशन यूज़ कर सकते हैं। एक्सेस जो है एम एस एक्सेस, ये हमारा एक प्रकार का डेटाबेस है।
ठीक है, एम एस एक्सेस क्या है, वो डेटाबेस है। तो यहाँ पर आपको चारों के बारे में मैंने बता दिया। अगला है, in M S PowerPoint, Microsoft PowerPoint, what are visual movements refer to as when the one slide changes to another. देखो ये पहली स्लाइड, ये अगली स्लाइड, मैं भी पावर पॉइंट यूज़ कर रहा हूँ, ये सारी स्लाइड्स बनी हुई हैं, एक एक क्वेश्चन जो आ रहे हैं ये एक एक स्लाइड है। तो इनको चेंज जो हम करते हैं इसको हम बोलते हैं स्लाइड ट्रांजिशन। तो इसका आंसर होगा स्लाइड ट्रांजिशन, तो ये याद कर लीजिएगा। और बाकी स्लाइड्स आपको पता है कैसी होती हैं, आपको दिख रही है स्क्रीन पे मेरी स्लाइड। अगला क्वेश्चन है, in M S Word dash is a pre defined decorative text that you can add to a document. बोला गया है भाई माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में प्री डिफाइंड डेकोरेटिव टेक्स्ट जो होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, तो उनको हम बोलते हैं दोस्तों वर्ड आर्ट। ठीक है, प्री डिफाइंड डेकोरेटिव टेक्स्ट को हम बोलते हैं वर्ड आर्ट। अगला क्वेश्चन है आपका, which of the following feature of Excel allows you to create small chart that you can insert in individual cell. पूछा गया है कि इसमें से कौन सा एक्सेल का फीचर है जो आपको स्मॉल चार्ट अलाउ करने देता है एक इंडिविजुअल सेल में, तो इसको हम बोलते हैं स्पार्क लाइन। अगेन ये भी याद करने वाली चीज़ है। स्पार्क लाइन क्या होते हैं, एक छोटे से स्मॉल चार्ट्स होते हैं जो एक्सेल की एक सेल में हम इंसर्ट कर सकते हैं। ऐसे सेल्स होती हैं ना, उनमें इंसर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following places the common data elements in order from smallest to largest. पूछा गया है स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट के फॉर्म में इसमें क्या सही है। तो देखिए करेक्टर सबसे छोटा होता है, करेक्टर मतलब एक करेक्टर हो गया, फील्ड मतलब एक पूरी फील्ड हो गई जैसे नेम, ठीक है, ये पूरी एक फील्ड होगी जिसमें नेम लिखा हुआ है। ठीक है, रिकॉर्ड, रिकॉर्ड मतलब क्या हो गया, कई सारे फील्ड्स का कलेक्शन, कई सारे फील्ड का कलेक्शन, उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं रिकॉर्ड। फाइल क्या होता है, बहुत सारे रिकॉर्ड्स का कलेक्शन, इसे हम क्या बोलते हैं, फाइल। और डेटाबेस क्या होता है, बहुत सारी टेबल फाइल्स का कलेक्शन, टेबल फाइल्स का जो कलेक्शन होता है उसे हम बोलते हैं डेटाबेस। ठीक है, तो यहाँ पर I think आपको चारों चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, चारों क्या पांचों चीज़ें, character, field, record, file and database. What does the D RAM stand for? D RAM का मतलब क्या है, तो डी रैम आपकी होती है dynamic random access memory, answer number B यहाँ पर सही है। ठीक है, और आपको ये चीज़ तो पता ही होगी कि रैम जो होती है वो वॉलेटाइल इन नेचर होती है। ठीक है, मतलब बिजली गई, रैम में जितना भी डेटा है सारा उड़ जाएगा। और जो रोम होती है उसमें ऐसा नहीं होता है कि वो वॉलेटाइल इन नेचर हो, रोम में डेटा परमानेंट होता है लेकिन सिर्फ एक बार होता है, एक बार जो डेटा आ गया वही आ गया। ओके, तो यहाँ पर आपका ये होता है डी रैम।
अगला है has the shortest access time. इनमें से कौन सी वो मेमोरी है जिसका जो एक्सेस टाइम है वो सबसे कम होता है? तो देखो, जो मेमोरी प्रोसेसर के सबसे करीब होगी वो मेमोरी का जो एक्सेस टाइम है वो बहुत कम होगा, और जिसका एक्सेस टाइम सबसे कम होगा वो मेमोरी उतनी महंगी होगी। तो ये है आपका प्रोसेसर। प्रोसेसर के अंदर ही लगी होती है कैश मेमोरी। तो शॉर्टेस्ट एक्सेस टाइम किस, किसका हो जाएगा? कैश मेमोरी का। कैश मेमोरी डेटा कहाँ से लेती है? कैश मेमोरी डेटा लेती है रैम से। तो उसके बाद कैश मेमोरी के बाद एक्सेस टाइम किसका होगा? रैम का होगा। रैम डेटा कहाँ से लेता है? हार्ड डिस्क से, हार्ड डिस्क, ठीक है। तो यहाँ पर ये होती है सस्ती, रैम होती है उससे महंगी, कैश मेमोरी होती है सबसे महंगी। लेकिन उसी तरह से एक्सेस कैश से बहुत जल्दी कर सकते हो, रैम से उससे स्लो और हार्ड डिस्क से उससे भी स्लो। तो यहाँ पर कैश मेमोरी इसका आंसर होगा। लॉन्गेस्ट अगर यहाँ पर होता कि लॉन्गेस्ट एक्सेस टाइम किसका होगा, तो लॉन्गेस्ट एक्सेस टाइम आपका होता सेकेंडरी मेमोरी का, ठीक है। वर्चुअल मेमोरी क्या होता है? वर्चुअल मेमोरी होता है जब सिस्टम में किसी सॉफ्टवेयर को रन करने के लिए हार्ड डिस्क को सिस्टम हार्ड डिस्क के थोड़े से पार्ट को एज ए रैम यूज़ करे, ठीक है। आपके सिस्टम में रैम कम पड़ गई तो वो क्या करेगा, हार्ड डिस्क के थोड़े से पार्ट को एज ए रैम यूज़ करेगा, उसको हम बोलते हैं वर्चुअल मेमोरी। तो दोस्तों बेसिकली यहीं तक था हमारे फ्री मेंबर्स के लिए वीडियो, क्योंकि थोड़े से क्वेश्चंस आज कम हैं, तीस क्वेश्चंस ही हैं और आई थिंक डेली में पैंतीस से चालीस के बीच रखता हूँ। तो फिर ये आप वीडियो अगर पूरा देखना चाहते हैं, क्योंकि आगे जो क्वेश्चंस हैं वो हम कवर करेंगे सिर्फ और सिर्फ पेड मेंबर्स के लिए, तो आप प्लीज़ वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर जाइए और हमारी PREMIUM MEMBERSHIP लीजिए। सिर्फ और सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ की है, बहुत सस्ती है। पेमेंट करने के बाद ट्वेंटी फोर आवर्स का वेट करिए, आपको वहाँ पर लिंक मिल जाएगा लॉग इन करने के लिए। सो थैंक यू एंड हम वीडियो कंटिन्यू करते हैं अपने पेड मेंबर्स के लिए।